Hello and welcome everyone. इस वीडियो में हम सीखेंगे Filter के एडवांस वर्जन के बारे में। आइए देखते हैं कि इसमें और Basic Filter में क्या डिफरेंस है। सबसे पहले मैं आपको डेटा के बारे में बताता हूं। मेरे पास कुछ क्लाइंट के नाम हैं, करीब करीब 250 नाम, उनके सिटीज, किन सिटीज में उनकी क्या नाम से ऑफिसेज हैं और उनका एक बजट अमाउंट। अब अगर मैं कहूं मुझे वो लिस्ट चाहिए जहां पर Park Plaza is more than 70,000 and Shanti Niketan is more than 50,000। अब आप कहोगे ये तो बड़ा ही सिंपल तरीका है, हम चले जा सकते हैं Filter में, Filter में कह सकते हैं पार्क प्लाजा और शांति निकेतन को चूज कर लें और फिर जाके अमाउंट में हम 70 और 50 लिख देते हैं। अब मेरा सवाल आपसे ये है, जब आप ये ग्रेटर देन 70 लिखते हो तो क्या Excel ये समझ पा रहा है कि 70,000 is only for Park Plaza? हम्म, एकदम भी नहीं। इसे हम कहते हैं डिफरेंशियल Filter. इसका मतलब पार्क प्लाजा के लिए अलग क्राइटेरिया है और शांति निकेतन के लिए अलग। तो ये हम नॉर्मल Filter से नहीं कर सकते। अगर करना भी पड़े तो हमें दो बार करना पड़ेगा और अलग अलग बार कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा। तो आइए देखते हैं ये हम कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले मैं बेसिक से स्टार्ट करता हूं, एक ब्लैंक सेल को चूज करता हूं और फिर चले जाता हूं Advanced Filter की तरफ। अब दिए गए पैरामीटर्स और बॉक्सेस को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले do you want to filter the list in its original place, या फिर आप कहीं राइट हैंड साइड की तरफ इस फिल्टर्ड लिस्ट को रखना चाहते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले काम करते हैं, ये कह देते हैं Excel को कि copy to another location. List range मतलब वो रॉ डेटा कौन सा है जिस पे आपको Filter लगाना है। तो मैंने पूरा लेफ्ट हैंड साइड में जो टेबल है सेलेक्ट कर लेना है। एक बार सेलेक्ट हो गया, फिर हम जाते हैं क्राइटेरिया रेंज में। अब क्राइटेरिया रेंज की खास बात यह है कि ये जो हेडिंग का स्पेलिंग है ये आपके ओरिजिनल डेटा से मैच करना चाहिए।
अब अमाउंट आप पहले लिखें, लोकेशन बाद में लिखें, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बट हेडिंग के स्पेलिंग को सही आप लिखें। क्राइटेरिया रेंज के अंतर्गत आप ये पूरे टेबल को चूज कर सकते हैं। इसमें हेडिंग भी है और आपकी पार्क प्लाजा मोर देन 70,000 का मेंशन भी। Finally copy to where, copy to where मतलब कहां पर आप ये आउटपुट दिखाना चाहते हैं। मान लीजिए मैं इस सेल को चूज करता हूं जहां से मेरा आउटपुट शुरू होगा। काफी सालों पहले जब रिमूव डुप्लीकेट नाम का फीचर नहीं हुआ करता था, तब लोग इसका सहारा लेते थे टू रिमूव डुप्लीकेट। अब इसकी कोई जरूरत नहीं है। प्रेस ओके और आप देखोगे मेरे पास वही पार्क प्लाजा के नाम आ रहे हैं जिनका amount is more than seventy thousand dollars. याद रहे कि अगर आपने यहां पे 50,000 चेंज किया तो ये ऑटो अपडेट नहीं होता है, आपको Advanced Filter दोबारा इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब आपके मन में सवाल है ऋषभ कि आपने सवाल जो पूछा था उसमें पार्क प्लाजा भी था और शांति निकेतन भी। तो सबसे पहले मैं इस डेटा को चूज करके डिलीट कर देता हूं और अगर इनमें ब्लैंक सेल को कॉपी करता हूं और फिर पेस्ट करूं तो मेरा काम और भी आसान हो जाएगा। तो अगर, अगर आपको हमारे ओरिजिनल क्वेश्चन को आंसर करना है तो आपको कुछ ऐसा लिखना पड़ेगा, पार्क प्लाजा मोर देन 70,000, इसके साथ आप ढूंढो शांति निकेतन मोर देन 50,000। तो आइए एक एक करके क्विकली इसे सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले advance filter, copy to another location, list range वही है, कोई चेंज नहीं। क्राइटेरिया रेंज मैं जरूर चेंज करना चाहूंगा और इस बार केस 3 के क्राइटेरिया को ले लेता हूं। Copy to where, copy to where की जगह मैं इस सेल को चूज कर लेता हूं और प्रेस करता हूं ओके। अब आप देखोगे सिर्फ पार्क प्लाजा शांति निकेतन ही मिल रहे हैं और खास बात यह है कि शांति निकेतन जो 50,000 से ज्यादा है वो भी आपको यहां दिखेंगे, लेकिन पार्क प्लाजा के केस में वही अमाउंट दिखेंगे जो 70,000 से ज्यादा है। तो ये हो गया एक डिफरेंशियल Filter. उसी तरह अगर आप सेम प्रोसीजर इस्तेमाल करके Advanced Filter लगाते हैं तो केस 2 आपको दिखाएगा वो एंट्रीज जो कोलकाता में पार्क प्लाजा है और गुड़गांव में शांति निकेतन। ये कोलकाता वाला शांति निकेतन आपको लिस्ट में नहीं दिखाएगा। तो जितना प्रैक्टिस करोगे उतना आपको कंफर्टेबल ये लगेगा। बताना चाहूंगा कि इसका एक एडवांस वर्जन भी है जहां पे अलग-अलग नोटेशन के जरिए अलग-अलग आंसर निकाले जा सकते हैं। फॉर Example, अगर आप क्राइटेरिया में सिर्फ लेटर पी लिखते हो तो वो जितने भी नाम हैं उस कॉलम में जो लेटर पी से स्टार्ट होते हैं वो आपके सामने आ जाएंगे। तो मैंने जानबूझकर एक छोटा सा डेटा लिया है ताकि आपको एक्सप्लेन कर सकूं इन सब की अहमियत। सारे तो नहीं, लेकिन एक दो अगर मैं Example के जरिए दिखा पाऊं तो बहुत बेहतर होगा।
तो मान लीजिए अगर मुझे इन सारे एंट्रीज में उन एंट्रीज को निकाल बाहर करना है जहां पे अमाउंट है ब्लैंक, तो मुझे इस टेबल के अनुसार इस क्राइटेरिया पे फोकस करना है, यानी कि सिंगल कोट और इक्वल टू, दैट्स इट। तो कभी-कभी सिंगल कोट की जरूरत नहीं भी पड़ सकती अगर आप सिर्फ इक्वल टू लिखते हो। आइए देखते हैं कैसे काम करता है। तो सबसे पहले मैं चले जाता हूं डेटा टैब के एडवांस्ड के अंदर, copy to another location, list range के नाम पे पूरा डेटा चूज करता हूं, क्राइटेरिया के नाम पे ये अमाउंट डॉलर, और copy to where, let's say copy to here. Okay, आप देख रहे हो मुझे सिर्फ उन दोनों नाम की लिस्ट मिली है जहां पर अमाउंट है ब्लैंक। तो अगर आपने ये क्राइटेरिया रखा इसका मतलब ब्लैंक। एक और Example लेते हैं, अगर आपने सिर्फ लेटर पी लिखा होता तो क्या होता। तो अब हम देखते हैं अगर हम सिर्फ लेटर पी लिखते हैं तो क्या मिलता है। वापस डेटा टैब के अंदर advance filter, copy to another location, list range वही है इसलिए मैं चेंज नहीं कर रहा, क्राइटेरिया रेंज जरूर चेंज करता हूं और इस बार ले लेता हूं लोकेशन विथ लेटर पी, और कॉपी कहां करना है, मान लीजिए इस ब्लैंक सेल से शुरू होता हुआ। ओके, सो आपने देखा अभी कि पी से जितने भी लेटर्स स्टार्ट हो रहे हैं नाम, Park Avenue, Park Plaza, Park, Park Hotel, सारे के सारे नाम इस लिस्ट में आ चुके हैं। तो अगर आपको कुछ मैक्रोज बनाना है और Advanced Filter पे और डीप रिसर्च करना है तो इस टेबल का सहारा जरूर लें, क्योंकि मैंने सारे नोटेशंस को इकट्ठा कर दिया है और आपकी रिसर्च का टाइम मैंने बचाया है। जाते जाते एक बात जरूर कहूंगा कि text filters are not case sensitive. तो यहां पे स्मॉल लेटर पी या कैपिटल लेटर पी की कोई अहमियत नहीं है, दोनों के दोनों एक ही समान है। तो आशा करता हूं कि आपको हमारा ये वीडियो Advanced Filter पे काफी सिंपल लगा होगा, ऑल्दो ये कॉन्सेप्ट है बड़ा कॉम्प्लेक्स। अपने रिव्यूज और फीडबैक के जरिए जरूर बताइएगा।